पांच ऐसे जूट जो सोलर इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा बोले जाते हैं अगर आप सोलर सिस्टम लगवाने का प्लान कर रहे हैं या फिर आपने अलड़ी सोलर सिस्टम अपने घर पे लगवाया हुआ है तो यह वीडियो आपके लिए भूचाता म्हात्मूर्ण हो ज पहेंगे और वही जो आपको अप्टूदा मार्क परफॉर्मेंस नहीं दे रहा है उसी सिस्टम से आपको एफसम परफॉर्मेंस मिलने लेगी अगर आप सोलर पैनल लेने का प्लान कर रहे हैं तो यह वीडियो आप लोगों के लिए और भी ज्यादा महकून हो जाता है इस जैसे यह वीडियो आगे बढ़ता जाएगा वैसे वैसे आपकी आँखें खुलती चली जाएंगी कि जिस बात को आप सच मानके बैटे थे वह बात असाल में पूरी तरीके से जूट निकली तो मैं हूं दीपक चौदरी और आप लोगों से रिक्रेस्ट कि आप लोगों को मेरे वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जोट कीजीगा अभी तक भी अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो तरपर चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो पसंद आए तो जाद से जधा लोगों तक शेयर करें ताकि इस जनकारी का या यह कहा जाता है वह यह एक बेकार की चीज है और इन्वस्टमेंट जो है एक बेकार इन्स्मेंट होता है तो उस टाइम पर solar panel काम करेगा नहीं आखिरकार हमें grid या generator पर जाना ही है तो क्यों solar panel में पैसा डालना है तो friends ये जो हैं ये एक सबसे बड़ा जूत है 2017-18 से पहले solar panel इस तरह के आते थे कि जो cloudy season में बारिश के season में काम नहीं करते थे पर हम लोग 2023 के mid में हैं और 2021-22 से ही हमारे पास इस तरह के panels मुझूद है जो की बारिश में भी काम करते हैं तो आपकी चाहे काले बादल हैं चाहे सफेद बादल हैं बारिश हो रही है आप ऐसी जगा रहते हैं जहां बारिश होती है ऐसी जगे solar panel को काम करता है अगर आपने अच्छी टेक्नोजी का solar panel लगवाया हुआ है अगर आप latest technology के solar panel के साथ में गए हैं तो फिर आपको कोई भी वरी होने की आवशक्ता नहीं है तो जो latest type के solar panel हैं जिसमें half cut panels आ रहे हैं मुनुपर्क जो panels हैं बाइफिशल panels हैं तो ये पैनल का production जो है वो बारिस के मौसम में जीरो नहीं हो सकता है अब इसमें ये है कि जितना production उसको करना चीए मन आपने एक किलोट का panel लगवाया हुआ है और उसको करीब 600-700W का production करना चीए तो ऐसा तो नहीं है कि वो panel 600-600W का production करेगा पर ऐसा भी नहीं है कि जीरो वाट का production करेगा तो मतलब 200-300-100W आपको बना के देता रहेगा ताकि आपके जो बहुत emergency वाले load है वो आपके बंदना हो अब market में दूसरा जो सबसे बड़ा जूट बोला जाता है और जिस जूट को आप मानके पक्का बैठे हैं यहां पर ठंड का मौसम रहता है temperature zero हो जाते है माइनस में चले आते हैं या average temperature रहते है ऐसी जगों के लिए solar panel नहीं है तो friends यह कोरी जूट है solar panel में आप technology कोई भी ले लिजिए monopoli, half cut, biofacial कोई भी आप technology लिजिए पर हर panel की जो temperature है जैसे जैसे solar panel में temperature बढ़ेगा वैसे जैसे solar panel का production जो है वो कम हो जाता है अब इसका एक mathematical formula है कि कितना कम होता है तो solar panel का जो standard है वो standard है कि 25 degree Celsius अगर किसी भी पैनल का temperature है तो उस time पे पैनल जो है अपना maximum जो है production कर सकता है अब केवल में temperature slated ही आपको ये बात बता रहा हूँ और भी बहुत सारे जो है parameters होते हैं जिस parameter के अंदर जो है solar panel अपना 100% performance देता है हमारा ambient temperature जो है माना वो है 25 पर इसका मतलब ये नहीं है कि solar panel का जो temperature होगा वो भी 25 होगा तो अगर आप अपने solar panel को देखेंगे जिस time पे आपके जो atmosphere का temperature है वो 25 डिग्री है तो में भी possible कि आपके पैनल का temperature 30 है 35 हो तो ambient temperature से हमेशा solar panel के temperature जो है वो ज़्यादा रहते हैं तो 25 डिग्री Celsius से पर डिग्री जितना जितना temperature बढ़ता जाएगा पर डिग्री कमी जो है वो आती चली जाएगी तो solar panel की जो temperature है वो एक कमजोरी है अब किसी भी solar panel को काम करने के लिए temperature matter की नहीं करता है solar panel को केवल matter करता है कि उसको जो radiation है जो photovoltaic rays है वो उसको मिल रही है temperature zero है minus है matter नहीं करता है आपका solar panel कम करता रहेगा तो अकसर आपने देखा होगा कि जब मई जून के महिने में solar panel के जो production है वो कम हो जाते हैं आपका 108 का panel अगर आपका 60-70 watt बना के दे रहा होता है सर्दियों के टाइम में तो गर्मियों के टाइम में वो ही पैनल 40-50 watt बना के देने लगता है तो उसका सिर्फ और सिर्फ रीजन यहीं है अब इस रीजन का solution यह है कि अगर आपने पैनल अभी तक नहीं लगवाया है तो फिर आप यह कर सकता है कि आप जो він हो लेili सकता है उसलील की परफॉर्मरस शप्रॉर्टंश knowing नहीं गढ़ती अब यहीं पर दो चीज़ मैं और बता झाल…? आपना लगवाया वह हों 통 भूँ सारे लोग основ कर लालेश करते हैं उनका वापकर follow आपना पैनल लगवा लेती है matlab और तीन शेड पर चार इंच्टी या शेंची आपने उठवाया पैनल को और लगवा दिया तो उसको जिरो स्ट्रेक्शर पर पैनल कभी नहीं लगवाना चाहिए उसका रीजन यहां कि मानग नीचे टीन swimming छेटेंट से तक रहा है उसको नुखसान पहुंशता है उसको नुखसान क्या होंचेगा पेनल घरम है उपर से जिस लगा हुआ है माना कि ईपने यह वह रहा है तो सूलर पेनल लगा हुआ करते हैं जिससे आपके solar panel का जो performance कम हो जाता है इसलिए कभी भी solar panel को कम से कम अगर आपने इस तरह कराया हुआ है तो आज ही अपना चेंज करा सकते हैं और आप देखेंगे कि अगर आपके प्रोडेक्शन बढ़ जाएगा अब तीसरा जो है बहुत सारे लोग मार्केट में इस तरह का रूमर्स करते हैं कि केवल बिजली के साथ ही काम करता है बिजली के बिना जो है solar panel काम नहीं करता है तो फ्रेंट solar panel की तो अलगलग टेक्मोजी है एक है on grid और एक है off grid तो जो on grid system होते हैं वो इस तरह design कि जाते हैं कि वो केवल grid की availability पे ही जो है वो काम करेंगे पर सारे टाइप के solar system इस तरह के नहीं होते कि वो केवल grid के साथ ही काम करें मार्केट में जो दूसरे टैप का system है off grid उसमें बिजली की कोई कोई जूत नहीं है आप बिजली रखना चाहें आप रख सकते हैं नहीं रखना चाहें ना रखें तो उसमें जो पैनल को काम करने के लिए के additional source की जूत होती है क्यो वो क्यों नहीं करेगा क्योंकि जो radiation है जो solar panel पर पढ़ रहा है sun का वो radiation जो है plus-minus होता रहता है तो जैसे radiation plus-minus होगा उस तरह जो पैनल का protection हो आपका plus-minus होता चला जाएगा तो अब क्या है कि आपको जो energy चीए वो आपको एक constant energy चीए तो energy को constant करने के लिए grid एक support दिया जाता है चीए आप यह तो ग्रीट का support दे सकते हैं या फिर आप battery bank का support दे सकता है तो यहां battery bank का support दी जाता है उसको stress ton ओलते हैं जहां बीदली का support दियाता है LG Red का support दियाता है उस system को on grid system बूले जाता है ऐस Anyways तो all-2 जज़ ग्रेज है आज की डेट में कि लोग ऑफ़ड होना चाहते हैं अपनी जितनी उनको बीटली चाहिए अपना खुद से बना रहे हैं बीटली वाक से उनका कोई लैना देना एगी वह सारे लोग ऐसे भी है जो ने बीटली का कनेक्शन जो हैं सुलर लगवाने के बाद में कटव लगा लिया तो डैफिनिटली आप जो हैं वो ग्रिड फ्री हो सकते जो लोग ऐसा बोलने हैं कि केवल बिजली के साथ काम करता है वो भी एक जो हैं बिल्कुल गलत बात है सोलर से विदाउट बिजली बहुत बढ़िया से काम करता है और जिसका लाइव एग्जाम्पल हथ हजारों की जंख्या में देख सकते हैं अब जो चौथा सबसे बड़ा जूट मार्केक में बोला जाता है वो है कि सोलर पैनल जो है वो अमीरों के लिए है और सोलर पैनल का जो रिटरन ओफ इंवस्मेंट है वो इतना कम है कि अगर मैंने एक सोलर सिस्टम लगवाया पांच लाग रुपे का जो ब्याज आएगा वह ब्याज आएगा 20,000 रुपे या 15,000 रुपे तो उसमें से 10,000 रुपे मैं विजली बिल पे कर दूंगा और 10,000 रुपे मुझे बच और जाएगी तो मेरे को क्या फाइदा है कि मैं पांच लाग रुपे इंवस्ट करूं सोलर पैन और मेरा बिल वीज़ी का बीज चलाएगा तो इस तरह के जो बाते हैं मैं नहीं होते हैं और मार्के बहुत मा बहुत जाएं स्तरह के वें होते हैं तो यह ब्लकूल बात है अगा प्रपर लीआप ढ़ंकते कराए Fourier तो solar panel का धाई से साड़े तीन साल के बीच में ROI निकल के आ जाता है अगर आप residential यूज करता है अगर आप commercial यूज करते हैं और आपके यहाँ पर DG SET का भी इस्तमाल होता है तो करीब 2 से धाई साल के अंदर ही ROI निकल के आ जाता है अब ROI जो है वो डिपेंट करता है कि जहाँ आप रहें वहाँ पर जो बिजली की जो existing bills हैं वो कितने हैं कहीं 4 रुपे यूनिट है कहीं 5 रुपे है तो जहाँ 4 से 5 रुपे यूनिट है तो वहाँ पर ROI जादा टाइम में निकल का आएगा तो वो लोग केवाल एक ही पार देखते हैं दूसरा जो पहलू है दूसरा पहलू यह है कि ग्रिड जो है वो 24 आर्स नहीं रहती है उस ग्रिड का अपने अगर connection लिया हुआ है तो connection लेने के बाद भी आपको जब ग्रिड जाती है आपकी उस टाइम पर भी आपको एक inverter बैटरी आपको कम से कम रखना पड़ता है और कई बर ऐसा भी होता है कि कई के दिन तक जो है ग कमा लेते हूं तो ऐसे लोग तो दुनिया में बहुत कमी मिलेंगे पर जहां चार से पांट परसेंट का अगर कोई ब्याज कमा रहा है तो definitely महां पर बहुत बड़ा जो रिस्क है वह आदमी महां पर ले रहा होगा आप अगर बैंक में जाएंगे तो बैंक में आप देखें और जहां कोमर्शियल या इंडस्टरल या फिर वहां पर जो विजली के जो स्लैब है वहाई रेट पर आठ से तस रुपर यूनिट है वहां पर तीन साल में आराम से जो आरवाई निकल आता है तो जहां पर 20 से 30-35 परसेंट का और यह निकल के आ रहा हो वहां मुझे तो ल कमा रहे हैं तो मतलब चार साल में आपको पैसा निकलाया जो भी आपने डाला और 26 साल आप उस इंवस्टमेंट का रिटर्न आपको कंटीन्यू आता रहेगा अब जो लोग आज का काम कर रहे हैं और इतना मोटार इंवस्टमेंट ले रहे हैं वह 30 साल तक उत्रा लंबा र लगा लेजिए आपके पंखे टीवी पंखे चलते रहेंगे अगर आप कोई इंडस्री चलाते हैं आपके कोई आटा चक्की है इस पेलर है तो और आपको ऐसा लग रहा है कि नजी आपको तो ग्रिड कनेक्शन ही लेना है और सुलर पेंडल मेरा इतना बड़ा लोड नहीं च चला सकता है मेरे डीप फ्रीजर है वो नहीं चला पाएगा तो सब गलत बाते है दो से कितने भी बड़े लोड चला सकते है अब कुछ रूऊंगों के यह होता है कि मेरे पास उतना पैसा है नहीं तो एक साथ सोल पैसा जाएगा तो वो मैं कैसे और आपको अई क्या छे इन्वर्टर जो है वो आजकी रेट में जोड़ सकते हैं नंबर ऑफ बैटरी आप लगाना चाहें लगाईए ना लगाना चाहें ना लगाईए इस तरह के भी सोलर जो है वो इन्वर्टर मार्केट में आजकी रेट में एवलेवल हैं कि जो आप विदाउट बैटरी भी ऑप कर सकते हैं नंबर ऑफ बैटरी आप एक लगाना चाहिए यह दस लगाना चाहिए जैसी आपकी जो तो उसके साब से आप नंबर बैटरी लगा सकते हैं तो आपको धीरे-धीरे अपने स्वेल सिस्टम को आप एक्टेंड करा सकते हैं बाकि बहुत सारी सरकारी यूजनाई भी चल लहीं है जिन में अगर आपको और आपको लेके जाएंगी तो अगर आपके पैसे नहीं है तो आप लोन करा सकते हैं आप लोन के साथ दी सोलर सिस्टम ले सकते हैं और अगर आपके पास में कम बजट है आपको लोन नहीं लेना है तो अप धीर धीर अपना सिस्टम एड़ोन करा सकते हैं तो फ्रेंड्स यह थे मार्केट के पांच सबसे बड़े जूट की जीन जूटों को एक आम इंसान सच मान के स स्टम से दोर हो रहा है तो फ्रेंड्स आप कमेंट करके मुझे जरूर बताइए कि आपको मेरी इंफॉरमेशन कैसी लेगी इस इंफॉरमेशन से अगर आपने कुछ आपको फायदा मिला हो तो अपना एक्सपरियेंस आप कमेंट में जरूर लिखे हैं मुझे पूरी नहीं किया है तो क्रप्याट चैनल को सब्सक्राइब करें आखिर तक अपने वीडियो देखा उसके लिए आपको परवड़ धन्यवाद थैंच्छ